नमस्कार मित्रों, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल पर। आज हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यदि tan थ्री एक्स बराबर साइन पैंतालीस डिग्री कॉस पैंतालीस डिग्री प्लस साइन तीस डिग्री हो तो x का मान ज्ञात कीजिए। सेम यही इंग्लिश मीडियम में है। If tan three x equals to sine forty five degree cos forty five plus sine thirty then find the value of x. अब इसको कैसे सॉल्व करना है देखिए, पहले हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट टाइम इसको क्वेश्चन को एज इट इज रिपीट कर देते हैं। Sine forty five degree cos forty five degree plus sine thirty degree. अब इसमें हम क्या करेंगे, टेन थ्री एक्स को एज इट इज रखेंगे। Tan three x equals to sine forty five degree that means one upon square root of two from table. उस सारणी से हम लोग वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। इसमें बीच में कोई साइन नहीं, इसका मतलब मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। Cos forty five is also equals to one upon square root of two plus sine thirty degree equals to one upon two. इसको हम लोग मेंशन कर सकते हैं सबको। Sine thirty degree equals to one upon two, sine forty five degree equals to one upon square root of two and cos forty five degree equals to one upon square root of two. Next हम लोग सॉल्व करेंगे, इसको लिखेंगे tan three x equals to root two और रूट टू मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू, न्यूमरेटर में वन मल्टी वन वन हो जाएगा, प्लस वन अपॉन टू। ये सिंपली हम लोगों को पता है, हाफ और हाफ मिला के आधा और आधा जोड़ के कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसको हम लोग लिखेंगे वन। अब हमें इसको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को इक्वल बनाने के लिए, इक्वल है तो यहाँ पे सेम टर्म लाने के लिए हम लोग सोचेंगे कि वन जो है वो टेन में किसकी वैल्यू होता है। तो हम लोगों को पता है कि जो टेन फोर्टी फाइव डिग्री होता है उसका जो वैल्यू आएगा वो हमेशा वन आएगा। तो यहां पर हम लोग लिखेंगे tan three x equals to tan forty five degree. अब यहाँ पे देखो क्या होगा, इस टेन से इस टेन को कभी काटना नहीं है, जनरली लोग काट देते हैं, वो गलत है, ऐसा नहीं होगा। Tan three x equals to tan forty five है, इसका मतलब क्या हुआ, ये एक सिंबलिक फॉर्म में आधा सिंबल कैसे कटेगा, आधा नहीं कटता है। Three x equals to forty five degree होगा। इससे हम लोग लिख सकते हैं कि ये जो एंगल की जगह पे जो चीज दे रखी है as a theta given angle, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, तभी ये दोनों इक्वल हो सकते हैं। तो ये थ्री एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। अब यहाँ पे थ्री और एक्स के बीच में कोई साइन नहीं, इसका मतलब मल्टीप्लीकेशन है, गुणा का निशान है, उधर जाएगा तो ये भाग में चला जाएगा डिवाइड में, और 45 डिग्री में अगर थ्री का डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 15। ओके, जय हिंद फ्रेंड्स।